हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ अरबी के भरता की रेसिपी, जो कि बहुत आसान रेसिपी है और बहुत टेस्टी बनके ये तैयार होता है। एक बार देखिएगा वीडियो को लास्ट तक, रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाते हैं अरबी की भरता। तो सबसे पहले यहाँ पे हम अरबी को अच्छे से धो के ले लिए हैं, इसमें मिट्टी रहता है तो थोड़ा अच्छे से इसे धो लीजिए और एक प्रेशर कुकर में रख लिए हैं क्योंकि इसे बॉयल करना है हमें। और साथ में एक गिलास पानी डाल दिए हैं और अब हम इसमें दो तीन सीटी लगा लेंगे। तो दो तीन सीटी आने के बाद हम गैस बंद कर दिए थे, इसके प्रेशर को खुद से निकल जाने दिए हैं। और जब ये ठंडा हो गया है तो यहाँ पे इसे हम छील के ले लिए हैं और एक फोर्क की सहायता से हम इसे मैश कर लिए हैं। आपको जैसे भी आसान लगता है वैसे इसे मैश कर लीजिए। तो यहाँ पे ये बहुत अच्छे से मैश हो गया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो गैस पे एक पैन चढ़ाए हैं, पैन में डाले हैं सरसों तेल एक चम्मच के करीब। तेल हमारा गर्म हो जाएगा तो एक छोटी चम्मच के करीब इसमें अजवाइन डालेंगे, ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाएगा। और थोड़ी देर इसे हम भून लेंगे और अब इसमें हम डालेंगे लहसुन और अदरक, दोनों को कद्दूकस करके हम ले रहे हैं। आप चाहे तो पेस्ट भी ले सकते हैं। और अब हम इसे थोड़ी देर भून लेंगे। तो यहाँ पे अदरक लहसुन को थोड़ी देर भून लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे प्याज और हरी मिर्ची। एक मीडियम साइज के प्याज को महीन चॉप करके ले लिए हैं और दो हरी मिर्ची, थोड़ा सा करी पत्ता भी हम यहाँ पे डाल लिए हैं। तीखा आप अपने पसंद से ले लीजिए। और थोड़ी देर हम इसे भूनेंगे। प्याज को एकदम से हमें सॉफ्ट नहीं करना, इसका कलर चेंज नहीं करना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज को हमें इतना ही भुनना है, इससे ज़्यादा हमें प्याज को नहीं भुनना है। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच हम हल्दी पाउडर डाल रहे हैं। आप अगर तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो यहाँ पे मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब हम इसे थोड़ी देर भून लेते हैं। टमाटर ऐड करना है हमें, तो एक मीडियम साइज़ के टमाटर को महीन चॉप करके डाल लेंगे। तो यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के टमाटर हम डाल लेंगे और साथ में यहीं पे टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल दीजिए। और नमक डाल के थोड़ी देर हम भून लेंगे टमाटर को। नमक डाल देने से टमाटर जल्दी पक जाएगा, तो थोड़ी देर इसे हम भून लेते हैं। तो यहाँ पे टमाटर को हम थोड़ी देर भून लिए हैं, टमाटर पक गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे अरबी जो मैश करके रखे हुए हैं। तो पूरे अरबी को डाल दीजिए और मसाले में मिलाते हुए तीन से चार मिनट हम इसे भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम और हाई के बीच में रखिएगा। तो यहाँ पे करीब तीन से चार मिनट हम इसे भून लिए हैं और ये पूरी तरह से तैयार है। सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे नींबू का जूस, ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। एक चम्मच के करीब इसमें नींबू का जूस डाले हैं। इसे मिक्स कर लेंगे और इसे मिक्स करने के बाद हम गैस बंद कर देंगे।
तो यहाँ पे गैस हम बंद कर दिए हैं। थोड़ा सा कटे हुए धनिया का पत्ता डाले हैं, अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा। और ये अब सर्व करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी अरबी का चोखा या अरबी का भरता, आप इसे कुछ भी कह सकते हैं, बन के तैयार है। हम इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसे रोटी चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं, सबके साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। बनाना भी आसान है, बहुत जल्दी बन जाता है, ज़्यादा मसाले की ज़रूरत भी नहीं है हमें। तो यहाँ पे हम इसे सर्व कर लिए हैं और थोड़े से चिली फ्लेक्स से इसे गार्निशिंग कर लिए हैं। तो एक बार ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।